पहले तो मृत्यु होती कैसे है, इसी विषय पर आ जाए।
जी, पहले ये बताइए।
पहले कैसे होती है, उसकी प्रक्रिया क्या है। देखिए, जब अंतिम समय आता है तो जहां एनर्जी है पूरे शरीर में, वो एनर्जी खिंच करके सब जगह से एकत्र होकर के और नाभि पर आ जाती है। सबसे पहले पैरों से खिंचती है एनर्जी, प्राण पैरों से निकलते हैं। अपन कहते हैं ना, मरने वाले के पैर ठंडे हो गए हैं।
हाँ, वहाँ से एनर्जी खिंच जाती है।
पल्स सबसे पहले पैर से खत्म हो जाएगी, सब जगह से प्राण निकलते हुए पैर की तरफ, वो नाभि की तरफ आ जाएंगे। और नाभि के बाद फिर शरीर में जो पांच दरवाजे हैं उनसे निकल सकती है प्राण बाहर, मुंह से, नाक से, आंखों से, कान से, या अपना जो है एनस वगैरह से भी निकल। तो यहां से जब प्राण बाहर निकलते हैं तो एक सफेद डोरी जो इस, इसको हम सिल्वर कॉर्ड कहेंगे, ये डॉक्टर जे डी गोयल ने भी बताया है।
सिल्वर कॉर्ड, यस।
और इस जे डी गोयल ने अपनी जो बुक है उसमें विदेशियों के अनुभव लिखे हैं ज़्यादातर, और विदेशियों ने ये बताया कि जब मेरी मौत हो गई और मेरा सूक्ष्म शरीर बाहर आ गया तो मैंने अपने आप को, मैंने सूक्ष्म शरीर को अपनी फिजिकल बॉडी से एक सिल्वर कॉर्ड के माध्यम से कनेक्ट होता देखा। और वो जब सिल्वर कॉर्ड टूटती है तब फिर एक्चुअल मौत हो जाती है। ये मेरे ख्याल से शायद लाइफ आफ्टर लाइफ में डॉक्टर Raymond Moody ने भी कहीं उल्लेख किया है। तो ये सिल्वर कॉर्ड है। अब इस पर जब और जगह मैंने अध्ययन किया तो ये सिल्वर कॉर्ड आपके भौतिक शरीर में और स्वप्न के समय भी रहती है। ये भी कहीं-कहीं बताया गया है कि जब हम स्वप्न देखते हैं तो हम शरीर से बाहर निकल करके इधर-उधर घूमते हैं, तो वो सिल्वर कॉर्ड से हम अपने भौतिक शरीर से जुड़े रहते हैं। और यदि नींद से जाग जाएं तो तत्काल हम उस स्वप्न से अपने भौतिक शरीर में वापस आ जाते हैं। ये सिल्वर कॉर्ड का इतना महत्व है केवल, लेकिन कुछ होता जरूर है। और ये भी है कि जिन लोगों की पूर्ण आयु के बाद वृद्धावस्था में स्वाभाविक रूप में मृत्यु हो रही है तो वो प्राण निकलने की यही प्रक्रिया है। और इसके बाद वो व्यक्ति जिसके प्राण निकल चुके हैं वो स्वयं अपने ही भौतिक शरीर को देखता है, दाह संस्कार को देखता है, सारे कर्म कांड को देखता है, तेरहवीं तक रहता है। इसलिए एक मेरे मन में प्रश्न उठा।
ध्यान अवस्था में भगवान से पूछा, मैं भगवान से बातें करता हूँ ध्यान अवस्था में जब तक कि मैं सगुण उपासना में हूँ, और जब मैं शून्य में चला जाऊंगा तो फिर कोई विचार नहीं होंगे। एक प्रश्न उठा कि सुखद मृत्यु और दुखद मृत्यु में क्या अंतर है? सुखद मृत्यु मेरे हिसाब से ये होगी कि सारे जीवन स्वस्थ रहें, खुश रहें, चिंता रहित रहें, इच्छा रहित रहें और लास्ट मोमेंट पर वासना रहित रहें और पता ही ना चले कि मौत कब आ गई और बाहर चले गए, निकल गए। दुखद मृत्यु, बीमार पड़े हुए हैं, बीमारियों से बहुत ग्रस्त हैं, खुद मरने वाला भी अब सोच रहा है कि हे भगवान अब तो तू मुझे मौत दे दे। उसके अटेंडेंट और परिवारजन वाले भी कह रहे हैं, सोच रहे हैं कि बस अब तो इनकी भगवान सुन ले। ये दुखद मृत्यु है। पर मैं आगे कहूंगा कि दुखद मृत्यु और सुखद मृत्यु भी अपने हाथ में है। ये हमारे हाथ में है कि हमारी मौत सुखद हो या दुखद हो।